हेलो इस्ट्रेंट स्वागत आप सभी का हमारी योडिक चैनल माइट सब्टेक्टो में इस पीडियों हम बात करने वाले इगनु के लेटेस्ट नोटिफिकेशन के बारे में जो इगनु के 37th कन्वोकेशन के रिकार्डिक है इगनु ने आज अपने 37th कन्वोकेशन जो होने वाली है उसका सेडियूलिंग जारी गर दिया है लिजुल्टी क्राइटेरिया और भी कई सारे पॉइंट जारी किये हैं अगर आप हैं जो हम आगे बात करें किया कि इलिजिवल्टी क्राइटेरिय है इलिजिवल है तो चरूर से अपलाई करें कैसे करना है इसके रिगार्डिंग डूर्डी वीडियो बनाई जा चुकिए उसे आप देख सकते हैं फिर इस नोटिपकेशन की बात करते हैं इगनू दस जनवरी 2024 को यह नोडिफिकेशन जारी किया है जिसके अकॉर्डिंग आप लोग और जो डिक्री सेट्प्रिट और डिप्लोम प्राप्त कर सकते हैं इसके लिए आपको रेइश्टेट करना होता है रेइश्टेशन का प्रोसेस मैंने प्रिबिएस फ्यूडिये में कवर कि उसमें होगी 20 परवरी को यह और्गनाइज होने वाले यह 20 परवरी 2024 को जो सेलेक्टेट केंडिएट है जो बेसिकली गोल्ड मेडलेस्ट है उनको यहां पर बुलाया जाएगा उनको संभाइद किया जाएगा उनकी टिक्री प्रोवाइट की जाएगी और देखो यहां पर प्रेसिडेंट रहें थी चीफकेश्ट के रूप में इस दीज़ो बाइस प्रेसिडिंट यहां बहु होने वाले शोले हैं मुख्य अतिती के लूप में इसके बाद में next पॉइंट की न्याहाँ पेक स्यूंसलेंग जोब 10th of February, मतलब आपको 10 ताइक से पहले पहले जो भी submit कर देंगे तभी आपको बुलाया जाएगा, otherwise आपको फिर दिक्कते होंगी Alright, इसके बाद में इगनों ने मैंशन किया है The reason, regional center may decide about the program for which students are to be invited in the convocation, और ये regional center decide करेगा किसको invite करना है और किसको नहीं, alright, इसके बाद में, the degree, diplomas, advocate can be collected in person by from next day of the convention, convocation from the respective regional center by the following student or will be sent by the concerned regional center by post to the address of the student, देखो, या तो आप regional center से collect कर सकते हो, या फिर जो आपका degree है, diploma, as advocate है, वो आपके to registered address से उस पर भीज़ दिया जाएगा by post, आप यहाँ पर possibility criteria बाद करें, देखो, यह जो 37th convocation हो रही है, उसमें बो student eligible हैं, जिनके degree और diploma, मतलब सारे courses June 2023 तक complete हो गए हूँ, मतलब June 2023 के TTE में, तर्मेट exam में और December 2022 वाली term exam में, ध्यान दीजेगे December 2022 तर्मेट exam, not December 2023, जिनका December 2023 में update हो रहा है, that means, वो eligible नहीं इस convocation के रिगाड़े, उनकी convocation 37th में होगी, तभी आपको degree और diploma मिले वाला है, इसके बाद में, first point है, the eligible student who have paid the fees, 600 जो regional center को आपको submit करनी है, where convocation is not to be held, okay, the eligible student who have been invited to attend the convocation but could not attend the, मतलब अगर आपको बुलाया जाते हो और आप attend नहीं कर पाते हो, उस case में क्या होगा, the eligible student who could not be invited, या फिर आपको invite ना किया जाए, या आपने fees ना भी एगई हो ना, आपको invite किया गया, उस condition में आपको करना क्या है, अपनी reason center पे आपको register करना है, 600 पे आपको fees submit करनी है, उसके बाद आपको, तो degree और डिप्लोमा से एटकेट है, वो आपको मिल जाएगा, उसके बाद में आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, so make sure, चिनभी श्वेंट का December 2022 के टमड एकसाम में या जून 2023 के टमड एकसाम में, सभी theory goals complete हो गए हैं, वो apply कर पाएंगे, साथी साथ practical भी आपके हो जाने चाहिए, assignment के marks भी लग जाने चाहिए, जबी आप eligible होते हैं, डिग्री Convocation पे अप्लाई करने के, तो all right, डिश्वेंट ये थी update, आपके डिग्री Convocation 37 Convocation 2024 के बारे में, होब कि आपको clear out होगा, वीडियो पसंद आई, तो इस पीडियो को लाइकें शेयर गए दें, सभी श्वेंट के साथ में, साथ ये ऐसी और वेप डिपाने के लिए, चैनल को चरूर से सब्सक्राइब करें,